पहले मैं खेती करता था, पहले मैं फौज में था। टू बी ऑनेस्ट, जो भी ये सोशल मीडिया पे चलता है ना, most of the things fake है boss. Hi guys, welcome back to the channel. आज हम जानेंगे मिस्टेक्स डन इन इंट्राडे। कौन से ऐसे मिस्टेक है जिनको आपको अवॉइड करना ही है अगर आपको प्रॉफिटेबल होना है। मैं आठ मेजर मेजर गलतियां बताऊंगा। This video is going to be divided in two parts. पहले पार्ट में चार मिस्टेक जानेंगे, अगले पार्ट में नेक्स्ट चार। चलो शुरू करते हैं। First major topic, avoid paid tips and calls. ये मैं फर्स्ट इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि अभी हॉट टॉपिक चल रहा है। जब भी आप अकाउंट खोलने जाते हो आपका डेटा सौ लोग को जाता है। आप ऑब्जर्व किए होंगे, ऑटोमेटिकली आपको कॉल आएगा, नहीं तो मैसेज आएगा, please sir join our Telegram channel, we'll give you service, नहीं तो please join our account handling service, फलाना ढिमकाना। आप एक बेसिक पॉइंट समझो, why do you go there? Either आपके पास पैसा कम है और आप उसको मल्टीप्लाई करना चाहते हो, क्विक पैसा चाहिए आपको, और आपका बड़ा लॉस हुआ है। This are the only two reasons I see आप क्यों जाते हो उन चैनल्स के पास, क्योंकि this channels give you hope. आपको उम्मीद देते हैं ये चैनल कि आपका डूबा हुआ पैसा वापस आ जाएगा, और आपको लगता है क्योंकि ये बंदे ने पैसा कमाया इतनी जल्दी, मैं भी कमा सकता हूँ। आप जब लॉग इन करते हो ना, एक डिस्क्लेमर आता है, nine out of ten players lose money in the market here. तो आप ये जो एक बंदा है जो पैसा कमा रहा है, उनके स्टोरी से इंप्रेस होके आप भी लगता है भाई मैं भी तीर मार लूंगा इधर। इसलिए आप ऑब्जर्व करो, ये जो जो स्टॉक्स में ये फलाना ढिमकाना चैनल में जो जाते हैं ना, वो अपनी दुख भरी दास्तां सुनाते हैं। पहले मैं खेती करता था, पहले मैं फौज में था, पहले मैं टॉयलेट क्लीन करता था। ये स्टोरी आपको बेचा जाता है। जो नॉर्मल बंदे हैं ना, जो नॉर्मल काम करते जाते हैं ऑफिस में, इन ये स्टोरी आपको दिखेंगे नहीं। This is pure marketing, this is how they sell themselves. ऐसे ही वो ये लोग सब्सक्राइबर और फॉलोअर बढ़ाते हैं ना। आपसे मैं एक और क्वेश्चन करता हूँ, अगर ये लोग इतना क्रेजी पैसा कमा रहे हैं ना, वो जो पेड कॉल और टिप्स बता रहे हैं ना, वो जो लाइव ट्रेड कर रहे हैं क्यों नहीं दिखा रहे आपको? फाइनल में जाके स्क्रीनशॉट क्यों दिखा रहे हैं? वो भी फर्जी वाला स्क्रीनशॉट है। बट आप अपना पूरा कैपिटल घुसाओगे वो ट्रेड में। वो बोलेंगे हंड्रेड पे एंट्री करो, एटी का स्टॉप लॉस लगाओ, आप दस हजार पाँच हजार क्वांटिटी उठा के बैठोगे अकाउंट खाली करने के लिए। अगर आप ऑब्जर्व करोगे, ये लोग ऑप्शन बाइंग के टिप देते हैं ज़्यादातर, ऑप्शन सेलिंग बताते नहीं है, क्योंकि उनको पता है कि ज़्यादातर लोग के पास पैसा कम है और ऑप्शन बाइंग बहुत अट्रैक्टिव चीज़ है, इसलिए ज़्यादातर वही बेचते हैं आपको। मैं हमेशा आपको एक ही चीज़ बोलता हूँ बार बार, आप अगर उधर जा रहे हो, पैसा दे रहे हो, गो टू लर्न, सीखने जाइए। ये मत सोचिए कि मैं पैसा दूंगा और मेरे को डबल करके देंगे ये लोग, नहीं तो मेरे को ऐसा कुछ स्ट्रैटेजी बोलेंगे जो मेरे को मालामाल बना देगा। अगर आपको लगता है ऐसे कुछ है, आप गलत ट्रेंड पकड़ चुके हो, उससे निकलो पहले बात तो। Focus on learning. जितना आप खुद गलती करके सीखोगे उतना आप बेटर बनोगे, क्योंकि अगर इनको पैसा दिया, आपने तो अपना स्ट्रैटेजी डेवलप किया ही नहीं है, तो आपको कैसे पता चलेगा कैसे इंप्रूव किया जाए। सेकेंड मेजर गलती, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंस। आप में से बहुत लोग इंक्लूडिंग मी ट्रेडिंग करते हैं क्योंकि हम इन्फ्लुएंस हुए through social media. Social media के थ्रू इन्फॉर्मेशन आया कि बॉस इधर से भी पैसा बनता है, नहीं तो कोई तो रिश्तेदार आके बोला कि बॉस मैंने अच्छा पैसा कमाया, then we come to this market. But I ask you one thing, जब भी आप ट्रेड लेते हो लेट से आपका प्रॉफिट हुआ है, आप इमीडिएटली जाके सोशल मीडिया चेक करते हो कि बॉस मैं जो ट्रेडर को फॉलो करता हूँ वो कितना पैसा बनाया। Now let से आपने टेन थाउजेंड रुपीज बनाया, ठीक है, you are happy with it. आप इमीडिएटली जाके आप जो इन्फ्लुएंसर फॉलो करते हो उसका सोशल मीडिया देखते हो, उसका इंस्टाग्राम देखते हो, यूट्यूब शॉर्ट देखते हो, कुछ भी देखते हो, वो बंदा कमाए एक लाख रुपए। आप सडनली आपको रिग्रेट होता है, आपको सडनली बुरा लगने लगता है, आपको लगता है यार मैं कितना छोटा प्रॉफिट कमाया। आप पूरा कैलकुलेशन करने लगते हो। लेट से आप इधर शॉर्ट किए, आप इधर ही एग्जिट कर दिए, आप सोचोगे यार अरे यार मैं इतना होल्ड करता तो कितना प्रॉफिट मिलता, अगर मैं ओवरनाइट होल्ड करता तो कितना प्रॉफिट मिलता। ये सब फालतू के कैलकुलेशन करने लगते हो। जो आपके पास है उससे खुश नहीं हो, you want more and more. वो जो इन्फ्लुएंसर है जो एक लाख कमा के बैठा है, उसका कैपिटल कितना है, वो कितना कैपिटल घुसा है वो ट्रेड में पैसा लाने के लिए, वो कितना पॉइंट कैप्चर किया है। लेट से आपने सौ पॉइंट भी कैप्चर करके टेन के बनाया, लेकिन हू नोस उसने सिर्फ थर्टी पॉइंट कैप्चर करके एक लाख बनाया, तो उसका कैपिटल कितना होना चाहिए। And in fact to be honest, जो भी ये सोशल मीडिया पे चलता है ना, most of the things fake है बॉस। आप मानो या ना मानो, सब दिखावटी है। To be honest, these things play with your mind. आपको लगता है मैं इतना कम कर रहा हूँ लाइफ में, मैं कितना इनएडिक्वेट हूँ, यही चीज़ करते हैं। इसलिए आप मेरे को ऑब्जर्व किए होंगे, मैं मार्केट क्लोज होने के बाद ही कोई पोस्ट या वीडियो डालता हूँ, बीच मार्केट में डालता ही नहीं हूँ। थर्ड मेजर गलती, overtrading. ऐसा कोई बंदा है ही नहीं जो overtrading ना कर रहा हो, वो कितना भी प्रोफेशनल हो, वो overtrading करके ही सीखा है। But the thing is you need to know where to stop. अगर आप overtrading करते जाओगे आपका अकाउंट कहीं नहीं जाने वाला है बॉस। Now let's say कोई बंदा है जो दो स्टॉप लॉस खा के बैठा है सुबह से। कभी कभी क्या होता है ना, समवन लूजेस देयर माइंड, वो पागल हो जाते हैं जब things don't go according to plan. उनको लगता है मार्केट मेरा स्टॉप लॉस कैसे खा सकता है, मैं अच्छा एनालिसिस किया, ये किया, वो किया, how can market take my stop loss. इसकी वजह से क्या होता है, वो रैंडम ट्रेड लेने लगते हैं उस जिसका कोई सर पैर है नहीं। रैंडमली इधर घुसेंगे जब पता है इतना बड़ा मोमेंटम हो चुका है, रिस्क क्या है, रिवॉर्ड क्या है, उनको खुद को आइडिया नहीं है। But they will expect result, they expect profit even though the process is not right. फालतू के रीजन देने लगते हैं, यार अभी यूएस डेटा आएगा, यूरोपियन मार्केट खुलेगा, ये होगा, फलकाना होगा, ढिमकाना होगा, मो-, मोदी जी आके बोलेंगे वापस डिमोनेटाइजेशन, इस बार चार हजार का नोट निकल जाएगा, दो हजार वापस आ जाएगा। ये लेम एक्सक्यूजेस देते रहोगे अपने आप को अपना ट्रेड डिफेंड करने के लिए। और जब आप ट्रेडिंग स्क्रीन के सामने बैठते हो ना सर, दिमाग काम नहीं करता है, पूरा इमोशन का गेम होता है। इसलिए मैं परसों वीडियो में ही बोला, भले मैं एटीन थाउजेंड कमाया उस दिन, जो मेंटल फटीग हुआ है ना उस दिन, आपको मैं बता नहीं सकता हूँ। Trading is more about emotional and mental capital than your पैसा। अगर आप एक दो साल बिताई हो मार्केट में, you would have known this by now. और एक और चीज, अगर पैसा आना है ना बॉस, वो आपको दो तीन ट्रेड में दे देगा। ये पाँच पाँच दस दस ट्रेड लेने की जरूरत ही नहीं है। आप खुद अपने ट्रेड बुक उठा के देखो, your most profitable days will be जो आपको तीन या दो ट्रेड में पैसा बना के दिया है। नौ दस ट्रेड से सिर्फ ब्रोकर पैसा बना रहे हैं, आप तो नहीं बना रहे हो। जो भी आप बनाओगे वो भी चार्जेस में दोगे। Just to see at the end of the day आपको ग्रीन चाहिए पीएनएल, आप ट्रेड करते ही बैठोगे। नेक्स्ट गलती, taking more risk than required. Now let's say आपका पर ट्रेड का रिस्क है फाइव के, और आप दो स्टॉप लॉस खा के बैठे, ठीक है। अभी ये जो टेन के है जो आपको गया है अभी, आप इसको रिकवर करने लगोगे, आप तीसरा ट्रेड ले सकते हो, बट आप क्या करोगे, आप इस ट्रेड में फाइव के का रिस्क नहीं टेन के का रिस्क लेके बैठोगे। अभी आप क्या सोचोगे, अरे यार टेन के वापस मिलेगा, मैं जीरो पे क्लोज करूंगा। लेकिन इससे प्रॉब्लम क्या होता है ना, वो जब आप तीसरा ट्रेड लेने लगते हो ना एक्स्ट्रा रिस्क के साथ, आपको पैनिक होगा, आप चैन से बैठ नहीं पाओगे। Now let's say आप इधर शॉर्ट करके बैठे, हल्का सा भी ग्रीन कैंडल मिलेगा, आप डरोगे, भले ही आपका स्टॉप लॉस इसके ऊपर है, वो ग्रीन कैंडल आपको मेंटली अनस्टेबल कर देगा। आपका स्टॉप लॉस इधर है, लेकिन वो स्टॉप लॉस निकलने से पहले ही आप काटोगे पोजीशन, क्योंकि जब तक ये ग्रीन कैंडल बना है फाइव के का लॉस दिखाई दे रहा है, तो अभी आपके अकाउंट में दिख रहा है माइनस फिफ्टीन के। आप पोजीशन काटोगे और मार्केट जाके ऐसा तीन कैंडल बनाएगा। फिर आप सोचोगे यार अगर मैं होल्ड करता तो एंड में फिफ्टी के का प्रॉफिट मिलता। फालतू का रिस्क मत उठाओ। So hope you like the video, thank you for watching.